आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाऊ डाउनलोड नाउ question दिये गया है Raju purchased glasses at the rate of 15 रुपीज पर ग्लास and sold them at the rate of 12 रुपीज पर ग्लास on selling 42 glasses what will be the loss percentage तो हम यहाँ पर loss percentage पता करना है क्योंकि इसने 15 का खरीदा है और 12 रुपए पर ग्लास इसने बेश दिया है और number of glasses कितने है 42 तो चलिए पता करते हैं cost price क्या बढ़ी होगी राज़ों को ग्लासिस की so पहरे सबसे पहले पता करते है cost price तो CP of 42 ग्लासिस अगर हम पता करना चाहें CP of 42 ग्लासिस कितने हो जाएगी it will be 42 CP will be 42 into 15 that is equal to 630 रुपीज so it will be 630 रुपीज अब हम क्या पता करते हैं इनका selling price पता करते है SP जो है वो पता करते हैं कितना 42 ग्लासिस का CP कितना हो जाएगा 42 into क्योंकि इसने 12 रुपाय का बेचाए ग्लास तो 12 गुड़े 42 इसका एंसर आजाएगा रुपीज इसको solve करेंगे तो इसका एंसर रुपीज 504 12 दूने 24 और 24 दूने 24 दूने 50 अब हम पर पता करना है loss तो loss का formula क्या होता है loss is equal to loss का formula होता loss is equal to हमारा यहाँ पर है cost price minus selling price तो values पुट करते हैं यहाँ पर तो हम रखेंगे यहाँ पर values तो हमारी value आ जाएगी 630 minus 504 तो हमारे यहाँ पर value आ जाएगी 126 अब हमें क्या पता करना है, हमें पता करना है loss percentage, तो इस तो पता करते हैं, loss percentage, तो loss percentage का फामला होता है, loss, that is 126 upon CP, saving price जो की 630 रुपए है, और into 100, solve करते हैं इसको, तो यह हो जाएगा, यह लिखाया और 2 times हो जाएगा, तो यह हो जाएगा 20%, तो हमारा loss percentage हो जाएगा, वो हमारा 20% हो जाएगा, और इसको, अगर हमें इस form लिखना है, बिना percentage के form में 20 upon 100 करेंगे, तो यह हो जाएगा 0.2, तो हमारा option number C जो होगा, वो correct answer होगा.